मूवी की शुरुआत होती है और हमें एक चोर के पीछे पुलिस को भागते हुए दिखाते हैं, पर चोर एक थिएटर में घुस जाता है जो कि काफी सालों से बंद पड़ा था। पुलिस अंदर नहीं जाती क्योंकि ये एक भूतिया जगह थी। अब हम चोर को देखते हैं जिसे अंदर काफी आत्माएं दिखती है और वो जलकर मर जाता है। अगले सीन में हम एक इवेंट देखते हैं जहां ये बताया जाएगा कि लोगों की सबसे पसंदीदा हीरोइन कौन है। ये रिजल्ट देश में वोटिंग करके आया था। यहाँ मिस लैला को क्वीन का, जबकि मिस रूबी को फोटोजेनिक फेस का अवार्ड पीटर द्वारा दिया जाता है। अब यहाँ हम हैरी को देखते हैं जो कि एक फिल्मकार है जिसकी स्क्रिप्ट पढ़ने से मिस लैला मना कर देती है। अब हम चोर को देखते हैं जिसका पोस्टमार्टम हो रहा था। डॉक्टर जोया काफी हैरान थी क्योंकि आग इसके बॉडी के अंदर से शुरू हुई थी जबकि बाहर का शरीर कम जला था। डिटेक्टिव डी बोलता है कि जहाँ ये मरा वो थिएटर भूतिया है, पर जोया इसे मजाक में ले लेती है। अगले सीन में हम पीटर और रूबी को देखते हैं। ये पार्टी पीटर ने रूबी के मिस फोटोजेनिक फेस के बनने के खुशी में दी थी। यहाँ पीटर रूबी के ड्रिंक पे नशे की दवाई मिलाता है, पर हैरी ये देख लेता है और रूबी को वहाँ से लेकर जाता है। इनफैक्ट हैरी पीटर को एक स्क्रिप्ट दिखाने लाया था। अब ये चाहता था कि इसके फिल्म की हीरोइन रूबी बने, इसीलिए वो इसे ये स्क्रिप्ट देता है और वो ये स्क्रिप्ट पढ़ती है। दूसरी तरफ हम हैरी को देखते हैं जो कि उसी भूतिया थिएटर में आया था। वो यहाँ एक भूतिया फिल्म शूट करना चाहता था और उस थिएटर का मालिक इसके लिए मान जाता है। रूबी ने भी स्क्रिप्ट पढ़ ली थी और वो भी इस फिल्म में काम करने के लिए मान जाती है। इसके बाद वो अपनी माँ के कब्र पे फूल लेकर जाता है और फिल्म शुरू करने की खुशखबरी देता है। यहाँ उसके पापा भी आते हैं पर इन दोनों की नहीं बनती, इसलिए हैरी वहाँ से चला जाता है। अब हम सेट पर रूबी और उस फिल्म के हीरो को देखते हैं। ये रूबी के साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करता है। हैरी वहाँ आ जाता है और दोनों से पूछता है कि इस जगह से कोई प्रॉब्लम तो नहीं, पर उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अब शूटिंग शुरू होती है। पहले ये पूजा करते हैं और शूटिंग शुरू होती है। अब हीरो डायलॉग बोल ही रहा था कि उसे कुछ होने लगता है। उसकी बॉडी अंदर से जलना शुरू होती है जिससे वो मर जाता है। ये देखकर सभी लोग काफी डर जाते हैं। अब हम रूबी और हैरी को देखते हैं। हैरी बोलता है कि इस घटना के बाद काफी सारे स्टाफ ने काम करना छोड़ दिया है, पर रूबी उससे कहती है कि फिल्म पूरी बनाने तक मैं यहाँ काम करूंगी। इधर हम मिस जोया को देखते हैं जो कि उस बॉडी का पोस्टमार्टम करती है, पर उसे कुछ समझ नहीं आता। अब अगले दिन शूटिंग फिर से शुरू होती है। हीरो मर चुका था, इसलिए हैरी अब हीरो का कैरेक्टर प्ले करता है। तभी मिस लैला और पीटर भी वहाँ आ जाते हैं। इनफैक्ट पीटर ही इस फिल्म का प्रोड्यूसर था। वो रूबी को पाना चाहता था, इसलिए स्टॉप भागने पर भी वो हैरी को फिल्म पूरी करने के लिए पैसा देने वाला था। अब शूटिंग खत्म होती है और रूबी अपने मेकअप रूम में होती है। यहाँ एक आदमी आकर बताता है कि पैकअप हो गया है और हैरी ने सबको घर जाने बोला है। तभी वहाँ पीटर भी आ जाता है और वह उसे फ्लर्ट करने की कोशिश करता है, पर रूबी खुद को मारने के लिए चाकू उठा लेती है, जिससे पीटर वहाँ से चला जाता है, पर उसे कुछ महसूस होता है। इधर हम रूबी को देखते हैं जहाँ उसे काफी आत्माएं दिखना शुरू होती है। यहाँ उसे दो छोटी बच्चियाँ भी दिखती है जो आग से जल रही होती है, जिससे रूबी काफी डर जाती है। तभी एक घोस्ट उस पर हमला करता है, पर ये अपने पास के चाकू से उस पर हमला करती है, जिससे वो घोस्ट भाग जाता है। इनफैक्ट ये मिस लैला होती है, जो हमेशा से ही रूबी को पसंद नहीं करती थी। अब जैसे ही वो पीछे मुड़ती है, उसे रियल घोस्ट दिखाई देता है। दूसरी तरफ हम पीटर को देखते हैं, जो अपनी गाड़ी में बैठा था और घर की तरफ निकलने ही वाला था कि उसका शरीर अंदर से जलना शुरू होता है और काफी बड़ा विस्फोट होता है और वो मर जाता है। अब हम मिस झोया को देखते हैं, जिसके पास पीटर की बॉडी पोस्टमार्टम के लिए आई थी। यहाँ डिटेक्टिव डी भी होता है, पर दोनों को समझ नहीं आता कि ये मर कैसे रहे हैं। अगले दिन शूटिंग फिर से शुरू होती है। यहाँ हैरी की गर्लफ्रेंड मिस झोया भी आई थी। अब शूटिंग चल ही रही थी कि हैरी के ऊपर स्पॉटलाइट गिरता है, पर रूबी उसे बचा लेती है। अब हैरी अपने रूम में आराम करता है और यहाँ वो रूबी को मिस झोया से इंट्रोड्यूस करवाता है। रूबी यहाँ से निकलती है और थिएटर पहुँचती है और जोर से चिल्लाती है, तुमने वादा किया था, फिर तुमने हैरी को चोट क्यों पहुंचाई? यहाँ हम उसकी बहन को देखते हैं जो उसे मदद मांग रही और तभी हमें घोस्ट को दिखाया जाता है, पर असल में इसका नाम शीनू होता है और ये रूबी को बदला लेने बोलता है। अब ये कौन है और किससे बदला लेने की बात कर रहा था, ये हम आगे देखेंगे। इधर रूबी हैरी से मिलती है और उसे लॉन्ग ड्राइव पे चलने के लिए बोलती है। अब ये रास्ते में होते हैं, तभी हैरी के पापा भी वहाँ आ जाते हैं। वो हैरी पे काफी गुस्सा थे क्योंकि एक छोटी सी फिल्म के लिए उसकी जान जाने वाली थी। वो अपने स्टॉप को हैरी को हॉस्पिटल ले जाने बोलते हैं। अगले सीन में हम हैरी और रूबी को देखते हैं। हैरी बताता है कि बचपन में मेरे पापा ने दूसरी शादी कर ली, जिससे मेरी माँ डिप्रेशन में चली गई और बाद में उसने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली और इसीलिए मैं अपने पापा से नफरत करता हूँ। अब इनकी मूवी की शूटिंग भी खत्म हो चुकी थी और ये मूवी का प्रीमियर रखते हैं। अब इस प्रीमियर के लिए अपने पापा को इनवाइट करने जाता है ताकि उन्हें बता सके कि बिना सपोर्ट के मैंने कुछ कर दिखाया। तभी वो रूबी को भी वहाँ देखते हैं। हैरी के पापा बोलते हैं कि मैं इसे अपनी छठवीं पत्नी बनाने जा रहा हूँ, जिससे हैरी काफी नाराज होता है क्योंकि उसे लग रहा था कि रूबी उससे प्यार करती है, पर रूबी कहती है मैं सिर्फ फिल्म तक तुम्हारे साथ ही, जिससे दुखी होकर हैरी वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम सीनू को देखते हैं जो कि एक केमिकल बना रहा था। ये वही केमिकल था जिससे चोर, हीरो और पीटर की जलकर मौत हुई थी। और इधर डॉक्टर झोया को भी पता चल गया था कि सबकी मौत एक केमिकल पाउडर से हुई थी और उस थिएटर में कुछ तो गलत हो रहा है। अगले सीन में हम हैरी को देखते हैं जिसे सीनू ने बांध के रखा था और वो उसे बताता है कि आज से तेरह साल पहले तुम्हारे बर्थडे के दिन मेरे पूरे परिवार की हत्या की गई थी। अब मूवी आती है पास्ट में और हमें सीनू, रूबी और उसकी बड़ी बहन टीना को दिखाया जाता है जो कि उस शहर के कमांडर के यहाँ प्रोग्राम करने अपने कुछ साथियों के साथ आए थे और ये सब जिन के कहने पे आए थे जो कि सीनू का दोस्त भी था और आयोजक भी था। यहाँ हमें हैरी और उसके मम्मी पापा को भी दिखाया जाता है। इनफैक्ट ये इवेंट कमांडर के अपने बेटे हैरी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में आयोजित किया होता है। ये सभी लोग काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं, पर कमांडर की बुरी नजर टीना पे होती है और वो अपने सैनिक को टीना से मिलवाने बोलता है। ये उसकी पत्नी सुन लेती है। इधर सीनू को भी कमांडर की बुरी नीयत का पता चल गया था। उसका ध्यान कमांडर की तरफ होता है, इसीलिए वो टीना को पकड़ नहीं पाता, जिससे वहाँ की प्लेट टूट जाती है। अब ये सब कमांडर से माफी मांगते हैं और प्रोग्राम खत्म करके अपने रूम में जाते हैं। सीनू बोलता है कि कमांडर की नीयत अच्छी नहीं है और हमें यहाँ से अभी निकलना होगा। अब ये सब अपना सामान पैक करते हैं, पर तभी कोई बाहर से तेल डालकर इनके रूम में आग लगा देता है, जिससे सब मारे जाते हैं। सिर्फ सीनू और रूबी ही बचे थे, क्योंकि रूबी उस समय बाहर अपनी बहन के लिए घड़ी लेने गई थी। अब यहाँ सीनू हैरी को सभी लोगों की राग भी दिखाता है और कहता है कि आज तुम्हारे प्रीमियर वाले दिन तुम सबका हिसाब होगा। और यहाँ हमें समझ आता है कि ये रूबी से किस बदले की बात कर रहा था। अब मूवी का प्रीमियर शुरू होता है, जहाँ हैरी के पापा रूबी के साथ आए थे, पर यह थिएटर खाली होता है क्योंकि लोग इसे भूतिया थिएटर समझते हैं, इसलिए लोग यहाँ नहीं आए थे। तभी वहाँ कमांडर पे कुछ फोटोज गिरते हैं। ये शीनू के ग्रुप के फोटो थे। ये देखकर कमांडर रूबी से पूछता है कि तुमने कौन सा प्लान बनाया है। इनफैक्ट कमांडर को पहले से ही जानकारी मिल चुकी थी कि रूबी कौन है, पर उसे उसके प्लान के बारे में जानना था। और तभी हम शीनू को देखते हैं जो कि गन पॉइंट पे हैरी को लेकर वहाँ आया था और वो कमांडर को रूम में बिना सैनिकों के आने को बोलता है। शीनू को लगता है कि टीना ने कमांडर को शादी के लिए मना किया था, इसीलिए उसने सबको जला दिया। पर कमांडर उसे एक स्कार्फ दिखाता है और कहता है कि वो मेरे पास आई थी और मुझसे शादी करना चाहती थी क्योंकि उसे एक रॉयल लाइफ की चाहती। हैरी बोलता है कि जो भी हो, पर तुमने उस सभी की जान ली है। तब कमांडर बताता है कि उन सबको जलाने वाली तुम्हारी माँ ही थी, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि टीना मुझसे शादी करे और मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बताया कि तुम अपनी माँ से नफरत करते। इतना होने पर भी मैंने तुम्हारी माँ को सजा नहीं दी, बल्कि सारा दोष सीनू के दोस्त जीन पे डाल दिया। ये सुनकर सीनू काफी गुस्सा होता है और कमांडर को गोली मार देता है और वो हैरी को भी मारने वाला था कि कमांडर शीनू को गोली मार देता है। अपने पापा को मरता देख हैरी काफी दुखी होता है क्योंकि उसे सच्चाई पता चल चुकी थी। अब शीनू फिर से एक बार हैरी पे हमला करता है, पर रूबी उसे गोली मार देती है। ये देखकर शीनू काफी दुखी होता है और कहता है कि मुझे जिंदा रहने का कोई अधिकार नहीं है और यहाँ वो केमिकल पाउडर खुद पे डाल देता है जिससे वो जल जाता है और अपने साथियों की कब्र में गिर जाता है। अगले सीन में हम हैरी और उसकी गर्लफ्रेंड डॉक्टर जोया को देखते हैं। जोया समझ चुकी थी कि हैरी रूबी से प्यार करने लगा है, इसीलिए वह हैरी को कहती है कि शायद मैं तुम्हारे लिए एक अच्छी जीवन साथी ना बन पाऊँ और वहाँ से चली जाती है। इसके बाद हम हैरी को रूबी का दिया हुआ लेटर पढ़ते हुए देखते हैं, जिसमें लिखा था कि तेरह साल से मैं सिर्फ बदला लेने जी रही थी, पर अब मैं इन सबसे दूर जा रही हूँ। अब दूसरी तरफ हम हैरी को देखते हैं जो अपनी बनाई हुई मूवी देखता है और रूबी को देखकर बहुत रोता है क्योंकि वो उससे बहुत प्यार करने लगा था। और मूवी यहाँ खत्म होती है। तो दोस्तों, आपको मूवी की स्टोरी कैसे लगी कमेंट्स बॉक्स में बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना।